आज के इस वीडियो के द्वारा हम ये सीखने वाले हैं कि हम किस प्रकार से एक MPCB का इस्तेमाल करके मोटर के लिए स्टार्टर बनाएंगे। जैसे कि आपको मालूम है किसी भी मोटर को चालू और बंद करना होता है तो उसके लिए हम हमेशा कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल करते हैं। अब इसी मोटर के प्रोटेक्शन के लिए आपको ओवरलोड रिले का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। साथ ही साथ में मोटर को चालू और बंद करने के लिए आपको पुश बटन का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। यानी कि इतना सारा Electrical कंपोनेंट इस्तेमाल करना पड़ता है केवल मोटर को चालू और बंद करने के लिए। लेकिन यदि आप यहाँ पे केवल एक MPCB का इस्तेमाल कर लेते हो तो ना तो आपको कॉन्टेक्टर इस्तेमाल करना पड़ेगा, ना ही ओवरलोड रिले, क्योंकि इस MPCB में आपको कॉन्टेक्टर का फंक्शन साथ ही साथ में ओवरलोड रिले का भी फंक्शन मिल जाता है। यानी कि केवल इस डिवाइस का इस्तेमाल करके आप पूरा स्टार्टर बना सकते हो। कैसे बनाएंगे चलिए समझ लेते हैं। जो MPCB होता है उसको स्पेशली डिजाइन किया जाता है मोटर को चालू और बंद करने के लिए। MPCB का फुल फॉर्म होता है मोटर प्रोटेक्शन सर्किट ब्रेकर, यानी कि इस ब्रेकर के द्वारा हम केवल मोटर को प्रोटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब इस MPCB के द्वारा मोटर को कैसे चालू बंद किया जाएगा चलिए समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमें थोड़ा सा वायरिंग करना पड़ेगा। वायरिंग करने के लिए मैं यहाँ पे एक एमसीबी का इस्तेमाल करूंगा, थ्री पोल वाली। तीनों पोल के साथ में हमारा थ्री फेज का पावर सप्लाई कनेक्ट है। आप यहाँ पे देख सकते हो आर वाई बी, तीन फेज का वायर कनेक्ट है। अब ये जो एमसीबी है, इस एमसीबी के आउटपुट टर्मिनल से हमें वायर कनेक्ट करके ले जाना है इस MPCB को पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक केबल का इस्तेमाल करूंगा। इस केबल में टोटल तीन वायर है। अब इन तीनों वायर को ले जाके एमसीबी के आउटपुट टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देता हूं। अब इस केबल का जो तीनों वायर है, इसका जो दूसरा सिरा है इसको ले जाके MPCB के साथ कनेक्ट करना है। MPCB में आप देखोगे यहाँ पर L one, L two, L three ये तीन टर्मिनल है। इन्हीं तीनों टर्मिनल पे आपको इनपुट पावर सप्लाई प्रोवाइड करना होगा। तो मैंने यहाँ पे तीनों वायर को MPCB के साथ कनेक्ट कर दिया। अब इस MPCB का जो आउटपुट टर्मिनल है, आउटपुट टर्मिनल का मतलब कि जहां पे T one, T two, T three लिखा होगा उस टर्मिनल के साथ आपको मोटर के केबल को कनेक्ट करना है। यहाँ पे आप फेज सीक्वेंस का ध्यान दीजिएगा, जहां पे आप आर फेज का पावर सप्लाई कनेक्ट करोगे उसके आउटपुट पे आपको आर फेज वाले वायर को कनेक्ट करना है। इसके बाद जो वाई फेज का टर्मिनल होगा उसी के आउटपुट पे आपको वाई फेज वाले वायर को कनेक्ट करना है। इसी प्रकार से बी फेज वाले वायर को ले जाके आपका जो टी थ्री वाला टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट करना है। टी थ्री के ऊपर में जो टर्मिनल है उस पर हमने बी फेज का वायर कनेक्ट किए थे, तो इसके आउटपुट में भी हम बी फेज के वायर को कनेक्ट कर देंगे। आप यहाँ पे कनेक्शन देख सकते हो। तो ये जो मोटर है, इस मोटर को रन करवाने के लिए केवल आपको इतना ही कनेक्शन करना होगा। अब ये जो MPCB है, इस MPCB में आप देखोगे यहाँ पे एक रोटरी स्विच दिया गया है, ये वाली। इस रोटरी स्विच के द्वारा आप इस मोटर के प्रोटेक्शन के लिए ओवरलोड का करंट सेट कर सकते हो।
आपका जो मोटर है उस मोटर का जो एफएलसी होता है, यानी कि फुल लोड करंट जो होती है, उस करंट का जो वैल्यू होगा उससे 90 परसेंट या फिर 95 परसेंट आप यहाँ पे करंट सेट कर दीजिएगा। तो फिलहाल के टाइम पे मैं यहाँ पे सबसे मिनिमम 4 एम्पियर पे सेट कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे 4 एम्पियर पे सेट कर दिया, यानी कि इस MPCB से 4 एम्पियर करंट यदि फ्लो होता है तो मोटर मेरा ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। अब इस MPCB में आप देखोगे यहाँ पे दो बटन दिया गया है। एक बटन के द्वारा मोटर को चालू करेंगे, दूसरे बटन के द्वारा मोटर को बंद करेंगे। इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। सबसे पहले मैं एमसीबी को ऑन कर देता हूं। इसके बाद इस MPCB में जो ब्लैक वाली स्विच है, ये स्विच होता है स्टार्ट पुश बटन। तो इसको मैं यदि प्रेस करूं तो आप देखोगे मोटर चालू हो गया। मोटर को बंद करने के लिए रेड वाले बटन को प्रेस करना पड़ेगा। आप देख सकते हो मोटर हमारा ऑफ हो चुका है। इसी प्रकार से यदि आप मोटर को चेक करना चाहते हो तो इसका भी ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहले मैं मोटर को चालू कर देता हूं। मोटर हमारा रन हो रहा है। अब यहाँ पे आप देखोगे एक टेस्ट वाली बटन दिया गया है। आप देख सकते हो यहाँ पे टेस्ट लिखा हुआ है। तो यदि आप इस MPCB का ओवरलोड को चेक करना चाहते हो तो सिंपली आपके टेस्टर से इस स्विच को थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए इस साइड में, यानी कि स्लाइड कर दीजिए। मैं यहाँ पे करता हूं, आप देख सकते हो हमारा मोटर ऑफ हो गया। यानी कि टेस्ट बटन के द्वारा हमने चेक कर लिया कि ओवरलोड रिले हमारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। मोटर बंद हो चुका है, यानी कि हमारा ओवरलोड रिले काम कर रहा है। ओके, एक बार और चालू कर देता हूं, दोबारा इसको बंद कर देता हूं। तो आपने ये समझ लिया कि किस प्रकार से हम MPCB के द्वारा मोटर को चालू और बंद करेंगे। अच्छा दोस्तों, इस वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा कि जो हमारा MPCB होती है, MPCB में जो स्टार्ट पुश बटन होता है, इसमें आप देखोगे यहाँ पे लोटो करने के लिए एक ऑप्शन होता है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है, इसके नीचे में यहाँ पे लॉक लगाने का एक ऑप्शन दिया गया है। इसमें आप लॉक लगा सकते हो। लॉक का मतलब कि आप इसको लोटो कर सकते हो। ये जो मेरे पास में लॉक है, इस लॉक को मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। सॉरी, ये जो लॉक है वो थोड़ा सा मोटा है, ठीक है। लॉक पतला सा आता है, उसको आप यहाँ पे लगा सकते हो। इसको यदि आप यहाँ पे लगा दोगे तो आपका जो MPCB है, इस MPCB को आप चालू नहीं कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो, इसको मैंने बाहर की तरफ निकाल के रखा हूँ। इस कंडीशन में यदि मैं इसको प्रेस करूं तो ये प्रेस नहीं होगा। जब तक ये बाहर रहेगा ये प्रेस नहीं हो सकता। इसको चालू करने के लिए आपको दोबारा इसको अंदर की तरफ करना पड़ेगा। उसके बाद में इस बटन को आपको प्रेस करना पड़ेगा, तब जाके आपका मोटर चालू होगा। बंद करने के लिए स्टॉप पुश बटन प्रेस कर दीजिए, बंद हो जाएगा। दोस्तों, यदि आपको नहीं मालूम कि लोटो क्या होती है तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया हूं। उस वीडियो को देखने के लिए इस राइट वाले वीडियो पर क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।